साथियों नमस्कार, मैं हूँ नीरज पटेल और आप देख रहे हैं National Janmat. क्या मध्य प्रदेश में कमलनाथ राहुल गांधी की मोहब्बत की दुकान बंद करवा करके खुद कट्टर हिंदुत्व का मॉल खोलना चाहते हैं? क्या मध्य प्रदेश में कमलनाथ कांग्रेसियों के नाथ ना होकर के वास्तव में कमल वालों के नाथ बन गए हैं? ये सवाल यूँ ही नहीं कर रहा हूँ। मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव जैसे जैसे नजदीक आ रहा है, वैसे वैसे कमलनाथ के बयान, हाव भाव, भाषण और वादे प्रतीत हो रहे हैं कि वो राहुल गांधी और इंडिया गठबंधन को कुछ नहीं समझते। उनके अंदर ये दम्भ पैदा हो चुका है कि अब हमारी सरकार तो आ ही चुकी है। जैसे उत्तर प्रदेश में अखिलेश यादव को गलतफहमी हो गई थी, उसी तरह की गलतफहमी के शिकार मध्य प्रदेश में कमलनाथ नजर आ रहे हैं। इसलिए राहुल गांधी की मोहब्बत की दुकान तो छोड़ ही दीजिए, कट्टर हिंदुत्व की राह पर चल पड़े हैं। इस पर भी चर्चा करेंगे, लेकिन पहले ये तस्वीर देखिए। ये तस्वीर गवाह है कि कमलनाथ स्वयंभू हो चुके हैं। वो न शीर्ष नेतृत्व को कुछ समझते हैं, ना ही राहुल गांधी और इंडिया गठबंधन द्वारा लिए गए निर्णय में। दरअसल इस तस्वीर में जो एंकर दिख रही हैं, उनको इंडिया गठबंधन ने, खासतौर पर कांग्रेस ने ही गोदी एंकर साबित किया था। जिन 10 चैनलों के 14 गोदी एंकरों का नाम बॉयकॉट की श्रेणी में रखा गया था, उसमें टाइम्स now की इन पत्रकार महोदया नविका कुमार का भी नाम था। मगर इंडिया गठबंधन और राहुल गांधी के निर्णय को धता बताते हुए कमलनाथ न सिर्फ नविका कुमार के साथ हेलीकॉप्टर में बैठते हैं, तस्वीरें खिंचवाते हैं, बल्कि लंबा चौड़ा इंटरव्यू भी देते हैं। जबकि इंडिया गठबंधन द्वारा इन 14 गोदी एंकर्स के नाम घोषित करते हुए साफ-साफ शब्दों में कहा गया था कि इंडिया गठबंधन में शामिल किसी भी पार्टी का नेता न किसी प्रकार की बाइट देगा, न इंटरव्यू देगा, ना ही इनके प्रोग्राम में शिरकत करेगा। लेकिन कट्टर हिंदुत्व की राह पर चल पड़े कमलनाथ मानो मान चुके हो कि मैं अब मुख्यमंत्री हो गया हूँ, जो चाहूँ वो करूँगा। इसीलिए नविका कुमार को न सिर्फ बुलाते हैं बल्कि अपने साथ हेलीकॉप्टर में भी घुमाते हैं। हैरत की बात देखिए, ये तस्वीर सामने आने के बाद मध्य प्रदेश समाजवादी पार्टी तो सवाल उठा ही रही है, लेकिन बीजेपी IT cell का प्रमुख अमित मालवीय भी सवाल उठाते हुए कह रहा है, लगता है अब कमलनाथ राहुल गांधी की भी नहीं सुनते। बहरहाल समाजवादी पार्टी मध्य प्रदेश ने इस मामले में जो तल्ख टिप्पणी की है वो सुन लीजिए।
इंडिया अलायंस की मीटिंग में सर्वसम्मति से तय हुआ था कि कुछ पत्रकार जो भाजपा के एजेंडे पर डिबेट्स करते हैं, उनके किसी कार्यक्रम में अलायंस में शामिल दलों के प्रतिनिधि नहीं जाएँगे, ना ही उन्हें बुलाएँगे। अब कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ नेता, पूर्व मुख्यमंत्री, मध्य प्रदेश कांग्रेस के सर्वे सर्वा कमलनाथ जी इंडिया अलायंस द्वारा बहिष्कृत पत्रकार को लेकर अपने साथ चुनाव प्रचार में घूम रहे हैं। कांग्रेस पार्टी खुद इंडिया अलायंस के साथी दलों के साथ ईमानदार नहीं है और कांग्रेस खुद भाजपा के एजेंडे पर काम कर रही है। अब आप कह सकते हैं मध्य प्रदेश समाजवादी पार्टी को इतनी तल्ख टिप्पणी नहीं करनी चाहिए थी, ये इंडिया गठबंधन की सेहत के लिए ठीक नहीं है। लेकिन सवाल ये उठता है कि इसकी शुरुआत किसने की थी? क्या कमलनाथ वास्तव में कमल वालों के नाथ हो गए हैं? अगर ऐसा नहीं है तो जब अखिलेश यादव के बारे में सवाल किया गया था तो शांतिपूर्वक यह भी कहा जा सकता था कि शीर्ष नेतृत्व जाने या इस राज्य में हमारा गठबंधन नहीं है। लेकिन घमंड से भरे कमलनाथ ने अखिलेश यादव पर पूछे गए सवाल के जवाब में कहा था, छोड़िए अखिलेश वखिलेश को, हम एमपी में सरकार बना रहे हैं। समाजवादी पार्टी के इस ट्वीट में कमलनाथ को मध्य प्रदेश कांग्रेस का सर्वे सर्वा शब्द लिखा गया है। ऐसा सच भी प्रतीत होता है। कमलनाथ का बर्ताव, बयान, भाषण और वादे ऐसे लगने लगे हैं कि वो कांग्रेस के शीर्ष नेतृत्व से भी ऊपर हो गए हैं। जिस समय कांग्रेस के तमाम नेता धीरेन्द्र शास्त्री के पाखंड के विरोध में थे, उस समय कमलनाथ ने धीरेन्द्र शास्त्री को अपने घर पर बुलवाया, कथा करवाई, पूरे परिवार के साथ में उसके चरणों में बैठे हुए दिखाई दिए। जिस समय राहुल गांधी मोहब्बत की दुकान खोलने की बात कर रहे हैं, उस समय कमलनाथ ने बयान दिया कि राजीव गांधी जी ने ही राम मंदिर का ताला सबसे पहले खुलवाया था। कांग्रेस वैसे सॉफ्ट हिंदुत्व की बात करती थी, लेकिन कमलनाथ खुल करके कट्टर हिंदुत्व के समर्थन में आ गए हैं। वो ये जता रहे हैं कि मुस्लिम वोट बैंक तो हमारी बपौती है, हम कितना भी कट्टर हिंदुत्व का राग अलापेंगे, लेकिन मजबूरी में मुस्लिम जाएँगे कहां। यही जो मजबूरी शब्द है, National Janmat इसलिए कहता है कि जनता के सामने कई विकल्प होने चाहिए। विकल्पहीनता की स्थिति में वो अगर बीजेपी से नाराज होता है तो कांग्रेस की तरफ चला जाता है, कांग्रेस से नाराज होता है तो बीजेपी की तरफ आ जाता है। जबकि मौजूदा समय में अगर कट्टर हिंदुत्व के मामले में देखें तो आपको मध्य प्रदेश में सोचना पड़ेगा, बीजेपी का मुख्यमंत्री कैंडिडेट ज्यादा नफरतवादी है या कांग्रेस का। इन सब की देन सिर्फ और सिर्फ कमलनाथ है। कभी अखिलेश यादव का अपमान करते नजर आते हैं, कभी दिग्विजय सिंह और अपनी पार्टी के अन्य नेताओं का। बहरहाल जैसे जैसे विधानसभा चुनाव नजदीक आ रहे हैं, वैसे वैसे कमलनाथ के दिमाग खराब हो रहे हैं। इससे एक बात तय हो जाती है, इस बार मध्य प्रदेश में अगर इन दोनों पार्टियों में से ही कोई मुख्यमंत्री बनेगा तो प्रदेश की जनता को सोचना पड़ेगा कि इस बार हमने संविधानवादी मुख्यमंत्री बनाया है या घोर अंधविश्वासी और पाखंडी। राहुल प्रियंका समेत कांग्रेस के शीर्ष नेतृत्व को भी यह सोचना होगा। मध्य प्रदेश में कांग्रेस जीतती है और कमलनाथ को मुख्यमंत्री बनाया जाता है तो कहीं कमलनाथ राहुल गांधी की मोहब्बत की दुकान ठप न करवा दें। देखते रहिए National Janmat, जागरूक और सजग बने रहिए। जय विज्ञान, जय संविधान, जय लोकतंत्र। धन्यवाद।